आजकल एक फार्मा कंपनी जिसका नाम है Bharat Immunologicals and Biologicals Corporation Limited, वो बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रही है, क्योंकि उसका जो शेयर प्राइस है वो लगातार अपर सर्किट लगाने में लगा है। तो आखिर क्या रीज़न है इस कंपनी के अपर सर्किट लगने का लगातार, और क्या है ये कंपनी, क्या करती है ये कंपनी, और आखिर इस कंपनी के फंडामेंटल्स क्या हैं? तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस कंपनी के बारे में पूरी रिसर्च। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव पांडे और StartupTalks में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इस कंपनी का नाम है Bharat Immunologicals and Biologicals Corporation Limited. ये एक फार्मास्यूटिकल्स एंड ड्रग सेक्टर की कंपनी है जिसका बीएसई नंबर है 524663। इसको BIBCL करके भी आप सर्च मार सकते हैं। ये बेसिकली एक गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है, पब्लिक सेक्टर की कंपनी है, जिसका ओनर गवर्नमेंट ही है। ये 1989 में एस्टेब्लिश हुई थी बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश में। इसका जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो है श्री प्रकाश चंद्र गोयल, और जो अभी इसका शेयर प्राइस करंटली चल रहा है वो है 32.59 का। जब मैंने इस कंपनी को कुछ दो तीन हफ्ते पहले देखा था तो इसका शेयर प्राइस जो था 14 रुपीज़ का था, और आज इसका शेयर प्राइस 32.59 का पहुंच चुका है। तो मैं बहुत समय सोच रहा था इस कंपनी के बारे में एक वीडियो बनाने की। तो बेसिकली ये कंपनी करती क्या है, इसका business model क्या है। ये जो BIBCL company है वो पोलियो, ओरल पोलियो वैक्सीन्स बनाती है और बहुत सारे इम्यूनाइजर्स बनाती है, जैसे कि फार्मास्यूटिकल और ड्रग सेक्टर की कंपनी है तो ये दवाइयाँ ववाइयाँ ही बनाती है। तो आखिर इसका ऐसा क्या है जो ये कंपनी का शेयर प्राइस इतना ज़्यादा रोज़ रोज़ बढ़ रहा है? कभी इसका मतलब जब से मैं देख रहा हूँ इस कंपनी के में लगातार मेरी नज़र है और इसका शेयर प्राइस बिल्कुल नहीं गिर रहा है। ये लगातार 14 से 32 पहुँच चुका है कम, कम से कम दो हफ्ते में। तो बहुत ज़्यादा अच्छा इस कंपनी का शेयर चल रहा है। आखिर क्या रीज़न है इस कंपनी के इतने शेयर प्राइस बढ़ने का? तो उसका एक जो मेन रीज़न है वो है, जैसे कि आपको पता है coronavirus चल रहा है, तो उसका जो सारे जो फार्मास्यूटिकल सेक्टर हैं, जो भी हैं कंपनीज हैं, वो लगी है कोई उसकी coronavirus की ड्रग बनाने में। तो जो भारत इम्यूनोलॉजिकल, इम्यूनोलॉजिकल कंपनी है उसने कोवैक्सिन नाम की एक दवाई बना रखी थी जिसकी ह्यूमन टेस्टिंग होनी शुरू हो गई थी और बहुत से ह्यूमन टेस्टिंग इसकी सफल भी हो गई थी। तो लोगों ने क्या किया, जब इसने इसकी कोवैक्सिन नाम की दवाई आई, ड्रग आई कि ये शायद ये दवाई मार्केट में चल जाए, तो लोगों ने इस कंपनी में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। क्या पता आखिर अगर इस कंपनी की दवाई चल गई या सही अच्छी दवाई बना दी इस कंपनी ने, तो इस कंपनी की सेल बहुत ज़्यादा होगी, उससे शेयर प्राइस में बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो कंपनी जो इन्वेस्टर्स होते हैं उसने इस कंपनी में इंटरेस्ट दिखाना शुरू किया, क्योंकि कोवैक्सीन नाम की जो दवाई थी उसकी बहुत सी टेस्टिंग सफल हो गई थी और अभी भी शायद इसकी टेस्टिंग चलने में लगी है, इसलिए शेयर प्राइस अभी भी बढ़ने में लगा है। इसकी थोड़ी सी दो चार ह्यूमन टेस्टिंग अभी और बची है, उसके बाद क्या पता ये दवाई सही हो और ये मार्केट में आ भी जाए और ये कंपनी बन जाए पहली कंपनी जिसने covid-19 की दवाई निकाली। तो यही coronavirus की दवाई जो बन रही थी वही इस कंपनी का मेन रीज़न है आगे बढ़ने का, इसका शेयर प्राइस बढ़ने का। तो हम इस कंपनी के फंडामेंटल्स को देखते हैं और इस कंपनी के बारे में देखते हैं कि आखिर ये लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करने के लिए कैसी कंपनी है। तो जैसे कि आप देख रहे हो इसका 52 वीक लो आप देख सकते हो 52 वीक में, मतलब एक साल में ये कंपनी का शेयर प्राइस एक फाइव पॉइंट फोर वन इतना नीचे गया है। पाँच रुपये कहाँ पाँच रुपये और कहाँ बत्तीस रुपये। जो आज का भी हाई है वो भी 32.59 है और जो 52 वीक इसका लो है वो इसका 5.41। तो आप सोच सकते हो कि कितनी तेज़ी से ही कंपनी बढ़ रही है या अपर सर्किट ही मारने में लगी है। तो हम वैल्यूएशन की तरफ आए कंपनी की, तो इसके वैल्यूएशन बहुत अट्रैक्टिव है क्योंकि ये शेयर बहुत सस्ता है। 32.59 का ये एक शेयर है और नंबर ऑफ शेयर्स कंपनी की बहुत ज़्यादा कम है। तो जब इतने कम नंबर ऑफ शेयर्स में इतना सस्ता शेयर प्राइस मिल रहा होता है तो उसका मतलब वैल्यूएशन थोड़ा सा अच्छा ही है। और ओनरशिप अगर कंपनी की देखी जाए तो स्टेबल ओनरशिप है, गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है तो ठीक ठाक ओनरशिप होती ही है इन कंपनीज़ की। और फाइनेंशियल्स भी देखा जाए तो उतने अच्छे फाइनेंशियल्स नहीं है और एफिशिएंसी भी उतनी ज़्यादा कंपनी की नहीं है क्योंकि उतना ज़्यादा कंपनी चर्चे में नहीं रहती है। जो कैडिला हेल्थ केयर है और बहुत सारी कंपनीज़ हैं वो फार्मास्यूटिकल सेक्टर में ज़्यादा चर्चे में रहती है इंडिया में। और कंपनी के एसेंशियल्स की तरफ आए तो कंपनी के एसेंशियल मार्केट कैप कंपनी का है 140.72 करोड़, पीई कंपनी का जीरो है, इतना कंपनी के ज़्यादा कुछ सेल हो नहीं रही है, प्रॉफिट कुछ ज़्यादा हो नहीं रहा, तो उससे PE ratio price to earning ratio इसका जीरो है। डिविडेंड यील्ड कंपनी डिविडेंड बिल्कुल नहीं देती। अगर कंपनी के पास प्रॉफिट आ भी रहा है, शेयर शेयर्स ले रहे हैं, प्रॉफिट आ भी रहा है, तो वो अपनी डेवलपमेंट में इस्तेमाल करना ज़्यादा अच्छा समझती है, क्योंकि अभी इतनी छोटी मार्केट कैप वाली कंपनी डिविडेंड देके क्या करेगी, वो ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी में ही इन्वेस्ट करने की या अपना लोन हटाने की कोशिश करती है। तो डेट कंपनी का देखा जाए तो डेट के बारे में अगर देखा जाए कंपनी का ज़्यादा डेट है नहीं, 32.22 करोड़ का है। मार्केट कैप के हिसाब से डेट कम ही है। सेल्स ग्रोथ कंपनी की ज़्यादा होने में लगी है, 140 से सेल्स ग्रोथ इसकी बढ़ रही है, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी की नहीं हो रही है। प्रमोटर्स होल्डिंग कंपनी की देखी जाए तो 59.25% गवर्नमेंट के पास ही इसका वो है, जो इसके प्रमोटर्स हैं जो भी हैं उनके पास कम प्रमोटर्स होल्डिंग 59.25% है कंपनी की। प्राइस टू बुक वैल्यू अगर देखा जाए तो वो 7.33 का है। एंटरप्राइज वैल्यू जो कि मैंने आपको बताया था मार्केट कैप में जब हम डेट ऐड करेंगे, क्योंकि जब हम मार्केट कैप कंपनी का 140 है, जैसे कि हमने कंपनी खरीदनी है तो 140 में तो हमने कंपनी खरीदी, लेकिन जो उसके अंदर का डेट है वो तो हमको ही देना पड़ेगा, इसलिए मार्केट डेट कंपनी का हो गया 142 प्लस 32.22 करोड़, ऐसे कि जो लगभग है 165 करोड़ के आसपास। नंबर ऑफ शेयर्स देखिए, मैं, जैसे कि मैंने आपको बताया 4.32 करोड़ नंबर ऑफ शेयर्स हैं। कैश कंपनी के पास अभी 7.93 करोड़ है और ये कैश हमको market cap plus debt minus cash करना पड़ता है, तब आता है एंटरप्राइज वैल्यू। जैसे इसका लिख लीजिए फॉर्मूला अगर आपके पास नोटबुक है, market cap plus debt minus cash, वो होती है एंटरप्राइज वैल्यू। फेस वैल्यू इस कंपनी की देखी जाए तो वो रुपीज़ टेन है, जो कि फेस वैल्यू मतलब जो नॉमिनल वैल्यू होती है या जो शेयर प्राइस की वैल्यू होती है जो सर्टिफिकेट में लिस्टेड होती है वो कंपनी की रुपीज़ टेन है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो थर्टी टू का जो शेयर चल रहा है उस हिसाब से फेस वैल्यू भी इस कंपनी की मतलब शेयर प्राइस कंपनी की बढ़ने में लगी है। कैश कंपनी के पास जैसे मैं बता दिया आपको seven point nine three crore का है। और अर्निंग पर शेयर देखा जाए तो वो तो अभी नेगेटिव चल रही है, क्योंकि शेयर में अभी ज़्यादा अर्निंग लोग इन्वेस्टर्स को हो नहीं रही, क्योंकि अभी कंपनी प्रॉफिट में नहीं है। सबसे मेन रीज़न है कंपनी का प्रॉफिट में होना, और कंपनी लगातार लॉसेस में चल रही है, इसलिए कंपनी का भी प्रॉफिट हो नहीं रहा है, इसलिए कंपनी की ईपीएस भी माइनस में चल रही है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अगर देखा जाए तो वो भी माइनस में है। Return on capital employed ROCE मतलब कि कंपनी अपना जो कैपिटल है वो कितनी एफिशिएंटली यूज़ कर रही है प्रॉफिट जनरेट करने में। तो इनका जो आरओसीई होता है वैसे जनरली 15 टू 20 परसेंट के बीच अच्छा माना जाता है, और लेकिन इस कंपनी का तो आरओसीई नेगेटिव में है। इसका मतलब कंपनी अपनी जो कैपिटल लगा रखा है उससे कुछ ज़्यादा बिल्कुल प्रॉफिट जनरेट नहीं कर रही है, वो भी लॉसेस में चल रही है। अगर हम प्राइस चार्ट की तरफ आए कंपनी का, हम एक साल से अगर इसका प्राइस चार्ट देखें तो सितंबर 2019 के आसपास का 6.3 का शेयर था और मई के आसपास इसका 9-10 के आसपास का शेयर था। और अभी जब मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे कि थोड़े समय पहले जून 24 के आसपास मैंने फोर्टीन रुपीज़ का शेयर देखा था और अब देखिए ये लगातार बढ़ने में लगा है। सेल्स ग्रोथ अगर कंपनी की देखी जाए तो पिछले इस साल तो कंपनी की थोड़ी अच्छी सेल्स ग्रोथ हुई है, क्योंकि वो इस वजह से हुई है क्योंकि coronavirus भी चल रहा है। और पिछले तीन सालों में देखा जाए कंपनी की सेल्स ग्रोथ माइनस में थी, माइनस थर्टीन पॉइंट टू थ्री, और पिछले पाँच सालों में कंपनी की देखी जाए तो माइनस सिक्सटीन पॉइंट टू थ्री की थ्री की सेल्स ग्रोथ थी। प्रॉफिट ग्रोथ अगर कंपनी की देखी जाए वो तो बहुत समय से नेगेटिव ही चल रही है। पाँच ईयर का नेगेटिव इस कंपनी का देखा जाए तो माइनस वन नाइन्टी एट परसेंट। साफ सी बात है ये कंपनी ज़्यादातर लॉसेस में ही रन कर रही है, लेकिन बस चल रही है करके कंपनी, ये है इस कंपनी का। आरओई अगर देखा जाए कंपनी का वो भी नेगेटिव, आरओसी कंपनी का देखा जाए तो वो भी नेगेटिव ही है। और इंटरेस्ट कवरेज रेशियो देखा जाए तो वो भी नेगेटिव है, मतलब उतने अच्छे से अपनी जो इंटरेस्ट कवर हो रहे नहीं कर पा रही है कंपनी। डेट कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो भी कंपनी का ठीक है, वन टू टू में के बीच भी अगर लाई करता है तो कंपनी की जो हालत है उस हिसाब से डेट इक्विटी रेशियो हम सही ही है बोलेंगे। नहीं, जैसे कि मैंने आपको भी सब चीज़ें बताई, आप स्ट्रेंथ्स देख लीजिए कंपनी की, एक ही अच्छी स्ट्रेंथ है कंपनी की, वो है प्रमोटर्स होल्डिंग।
और 59.25 परसेंट। और लिमिटेशंस कंपनी की देखिए, पुअर प्रॉफिट ग्रोथ हो गया, पुअर रेवेन्यू ग्रोथ हो गया, पुअर आरओई हो गया, पुअर आरओसीई हो गया, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो माइनस में चल रहा है। ज़्यादातर कंपनी उतनी अच्छी नहीं है अगर हम देखा जाए लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आप पाँच से दस से ज़्यादा सालों के लिए आप अगर कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो उस इसलिए ये कंपनी अच्छी नहीं है। इस कंपनी आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा और बहुत चीज़ें इस कंपनी के आपको देखना चाहेंगे अगर आप लॉन्ग टर्म में इस कंपनी के बारे में कंपनी में जाना चाहते हो। लेकिन आप इंस्टेंट अगर कमाना चाहते हो, जैसे कि स्विंग trading से आप कमाना चाहते हो, फटाफट एक महीने में दो महीने के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो ये कंपनी अभी जब तक coronavirus चल रहा है, जब तक कोई वैक्सीन नहीं बन के आती, तब तक आप इस कंपनी में अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। तो यही सा इस कंपनी के बारे में, BIBCL company के बारे में। और ये जैसे कि मैं आपको fundamental analysis कंपनी का बता ही दिया है। और मैं आपको एक बात बता दूँ, इस जो भी मैं आपको शेयर्स बता रहा हूँ वो कोई इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए नहीं है, ये बस नॉलेज पर्पस के लिए मैं बता रहा हूँ, या कोई ऐसे नहीं बता रहा हूँ कि आप इस शेयर में इन्वेस्ट कीजिएगा, ये आपकी खुद की जिम्मेदारी है अगर आप किसी शेयर में इन्वेस्ट करते हो तो। और इस वीडियो में आपको फेस कैम नहीं लेके आया क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको प्रैक्टिकली दिखाना चाहता था कि इस कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, उस वजह से मैं इस वीडियो में फेस कैम ऑन नहीं किया है। तो होप करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो में कमेंट कर देना कि आपको क्या पार्ट अच्छा लगा या क्या क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड। आगे व्हाट्सएप नंबर आएंगे, आप उसमें भी मेरे से जो चाहें वो पूछ सकते हैं, मैं आपको हर आपका हर रिप्लाई दूंगा। तो if you like the video and enjoyed the video so hit the like button and subscribe the channel. Thank you.